तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा ग्यारह हिंदी नैतिक शिक्षा हरियाणा बोर्ड की किताब है आपकी, और इसका पाठ नंबर नौ आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन होने वाला है। पाठ का नाम है वीर सावरकर। चलो शुरू करते हैं। ये एक कहानी है देशभक्ति के रिगार्डिंग कि कैसे जो है इन्होंने जो है वीर सावरकर ने अपने जीवन में देश की आज़ादी के लिए संघर्ष करा और उसका परिणाम क्या रहा। तो ऐसी है एक छोटी सी प्यारी सी देशभक्ति की कहानी हमें इस चैप्टर में दिखाई गई है। चलो शुरू करते हैं चैप्टर को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ आपको इस कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन लिखा हुआ भी मिल जाएगा, वीडियोस भी मिल जाएंगी। तो वेबसाइट और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर से चेकआउट करना। अब शुरू करते हैं इस पाठ को। दस जुलाई उन्नीस सौ दस, सुबह का समय, सूर्योदय का समय। मोरिया नामक जहाज यांत्रिक गड़बड़ी होने के कारण बंदरगाह पर खड़ा था। यांत्रिक गड़बड़ियां होती है मतलब कि टेक्निकल फॉल्ट जो होता है। तो मोरिया नाम जहाज का नाम था मोरिया, और वो ऐसे बंदरगाह पर खड़ा था, पोर्ट जिसको कहते हैं हम। कारीगर उसे दुरुस्त करने में लगे थे। एक प्रवासी युवक विचार मग्न था, अपने ही विचारों में गुम था वो। निश्चिंत रहता रहना उसके लिए नामुमकिन था क्योंकि यह अंग्रेजों के बंधन में था। दो पहरेदार लगातार उस पर नजर रखे हुए थे। तो ऐसे ही देखो, थोड़ी सी कहानी बिल्ड करेंगे पहले कि क्या हालचाल, क्या सिनेरियो चल रहा है और फिर क्या होता है, उसके बाद में उनके बारे में बताएंगे। मुझे शौच के लिए जाना है, टॉयलेट करने के लिए जाना था उसको। तो बंदी ने पहरेदार से कहा, पकड़ के ले जा रहे थे शायद इसको कहीं पे, तो कहा पहरेदार उसे जहाज के शौचकूप में ले गए। शौचकूप में ऊपर शीशा लगा हुआ था। पहरेदार उस शीशे में से उस पर नजर रखे थे कि हाँ ये क्या कर रहा है, सोच ही कर रहा है, कुछ और कर रहा है। उस बंदी ने अपना ओवरकोट ऊपर खिड़की पर लगे शीशे पर रख दिया ताकि वो अंदर ना देख पाए, ताकि पहरेदार उसे देख ना सके। बंदी वहां के पोर्ट होल से बाहर निकला, समंदर में कूदा और तैरकर किनारे पर पहुंच गया। और अंदर जो पहरेदार थे वो क्या सोच रहे हैं, बेचारा कितना लंबा सोच कर रहा होगा ये ना। शौचालय के बाहर खड़े पहरेदारों ने सोचा काफी समय हो गया है, वह अभी तक बाहर नहीं आया, कुछ तो गड़बड़ जरूर है। अब उनको क्या पता वो फरार हो गया यहाँ पे। पहरेदार ने जहाज के ऊपर चढ़कर देखा कि युवक समंदर में कूद गया था। वह शोर मचाने लगा, बंदी भाग रहा है, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। तभी सारे जहाज में शोर मच गया। भागने वाले बंदी का नाम था सावरकर। इस सारी घटना का वृतांत दूसरे दिन समाचार पत्रों में छप गया कि ऐसे ऐसे एक बंदा था वीर सावरकर नाम का, और वो ऐसे फरार हो गया जहाज से। और उसके बाद में उसकी खबरें छपने लग गई। तो के लोगों को बड़ा बड़ा आश्चर्य हुआ यह बात सुन के, जो है ना लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ। थोड़ी बहुत एरर है इसमें, हिंदी में टाइप करते टाइम हो गई होगी। तो लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ इस चीज़ को लेके कि भैया ऐसे कैसे निकल के भाग सकता है कोई अंग्रेजों की गिरफ्त से या वो चीज़ें। अब जो बंदा भागा था उसी की कहानी है ये प्यारी सी। यहाँ पे छोटी सी स्टोरी दी थी उसकी, बस छोटा सा पोर्शन उसकी कहानी का।
महाराष्ट्र के नासिक जिले के भंगूर नामक गांव में 28 फरवरी अठारह सौ तिरासी को पंत सावरकर के घर में एक बच्चे का जन्म हुआ जिसका नाम था विनायक। विनायक के बड़े भाई का नाम था गणेश। विनायक जब नौ साल के थे तब उनकी माता का देहांत हो गया, यानी कि वो अपने भाई और पिता के साथ रहेगा। अब उन, उन्होंने नासिक में शिक्षा ग्रहण करी, पढ़े लिखे, अपना बड़े हुए। सन अठारह सौ सत्तानवे की बात है, महारानी विक्टोरिया ने ध्वजारोहण उत्सव को संपूर्ण भारत में मनाने का निश्चय किया। यानी कि जब उनका मतलब अठारह सौ सत्तानवे वो टाइम था जब उनका ऑलमोस्ट पूरे भारत पे कैप्चर हो चुका था, और उस टाइम पे उन्होंने जो है ना एक समारोह आयोजित करने का ठाना कि हाँ हम भारत में अपना समारोह आयोजित करेंगे। महाराष्ट्र में प्लेग की बीमारी फैली होने के कारण उत्सव मनाने के निर्णय को सुनकर जनता भड़क उठी, क्योंकि देखो उत्सव तभी मनाया जाता है ना जब अच्छा खुशी का माहौल हो, जबकि पूरे देश में उस समय प्लेग फैला हुआ था, खतरनाक बीमारी फैली हुई थी, और उस समय ये अंग्रेज उत्सव मनाने की सोच रहे थे, वो भी भारत के अंदर, तो लोगों को अच्छा नहीं लगा ये बात, जनता भड़क गई इस बात से। इसका प्रभाव चापेकर बंधुओं पर भी पड़ा और उन्होंने दो अंग्रेजों को मार गिराया। अंग्रेजों ने चापेकर को फांसी पर चढ़ा दिया, वो पकड़ लिए गए थे बाद में, उसके बाद में फांसी टांग दिया उनको। इस बलिदान की अमिट छाप सावरकर बंधुओं पर भी पड़ गई, यानी कि ये सावरकर बंधु जो है ना, अब ये दो भाई गणेश और विनायक, ये भी जो है अब उसी काम में कहीं ना कहीं इंस्पायर होए, हो रहे थे, अट्रैक्ट हो रहे थे उस काम की तरफ, देश की आज़ादी की तरफ। दोनों ने नासिक में मित्र मेला नामक जो है एक संगठन के द्वारा भारतीयों को स्वतंत्र संघर्ष के लिए प्रेरित किया। यानी कि उन्होंने एक मित्र मेला बनाया संगठन, और उसकी मदद से देश के लोगों को प्रेरित किया कि आज़ादी क्या होती है, कैसे हम जी सकते हैं, कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं। वे पढ़ाई के साथ साथ स्वतंत्रता की अलख जगाने के लिए संघर्ष करते रहे, लगातार प्रयास करते रहे ताकि लोग जागृत हो जाएं और देश की, देश को आज़ाद करवा पाएं। नासिक उत्सव के बाद भारत सरकार ने बंगाल का विभाजन कर दिया। ये बात है 1905 के आसपास की, जब बंगाल का विभाजन किया था लॉर्ड कर्जन ने। तो उस टाइम पे जो है जब बंगाल का विभाजन हुआ, बड़े दंगे हुए थे। भारतीय क्रांतिकारियों ने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर दिया, बहुत सारे आंदोलन चलाए चलाए गए देश भर के अंदर ताकि बंगाल का विभाजन रुक सके। फाइनली रुक भी गया था, कोई बड़ी दिक्कत नहीं थी, बट अंग्रेजों को जब सरेंडर करना पड़ा था तब उससे पहले बड़े पंगे हुए। विनायक ने भी विदेशी वस्त्रों की होली जलाई, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें विद्यालय से निष्कासित कर दिया गया। यानी कि स्कूल में, क्योंकि स्कूल किसका था, अंग्रेजों के थे सारे स्कूल, और उस स्कूल के खिलाफ में कह सकते हो तुम, या फिर सरकार के खिलाफ में जब विद्रोह करोगे तो कहीं ना कहीं स्कूल को भी अच्छा नहीं लगेगी वो बात, और उस वजह से अंग्रेजों ने अपने स्कूल से उसको निकाल दिया। फिर भी उन्होंने मित्रों की सहायता से शिक्षा को जारी रखा, कैसे न कैसे वो पढ़ते रहे अपना। अंतिम परीक्षा उन्होंने प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण करी, फर्स्ट आ गए, मतलब अच्छे से पहले अटेम्प्ट में पास हो गए थे वो।
लंदन का इंडिया हाउस भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को प्रोत्साहित करने वाली संस्था थी। अब ये इंडिया हाउस जो था ना काफ़ी फेमस था उस टाइम पे, लंदन में था। यहाँ पे कई बहुत सारे जो है ना लोग यहाँ पे रहते थे, बड़े क्रांतिकारी लोग रहते थे। और वहाँ पे इकलौती ऐसी जगह थी इंडिया हाउस जहाँ पर से जो है ना पूरा जो मैटर था इंडिया में ऑपरेट किया जाता था। वैसे तो वो कहने को एक हॉस्टल था इंडिया हाउस, लेकिन एक्चुअल में वो क्रांतिकारियों का अड्डा हुआ करता था उस टाइम पे। अब ये इसके बारे में यहाँ पे बताएंगे, कुछ होगा वहाँ पे सीन। यह विद्यार्थी यह बुद्धिमान विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान करती थी। और कुल मिला के बात ये थी भाई सीधी सीधी, जो भारत के लोग थे अंग्रेजों के देश में जाते थे, लंदन में जाते थे पढ़ने के लिए, तो वहाँ पर उन लोगों की मदद करते थे ये संस्था इंडिया हाउस, और साथ में क्रांतिकारियों की भी मदद करती थी। कुल मिला के क्रांतिकारियों का खुफिया ठिकाना थी और देश को आज़ादी कराना इनका भी लक्ष्य हुआ करता था। इसके लिए सावरकर ने प्रार्थना पत्र दिया जो स्वीकार कर लिया गया। अतः सावरकर 1906 में शिक्षा प्राप्ति के लिए लंदन चले गए। तो लंदन पढ़ने चले गए भैया। इंडिया हाउस ने कुछ छात्रवृत्ति दे दी होगी, स्कॉलरशिप जिसको कहते हैं, तो वो मिल गई इसको और उसके बाद में अपना लंदन पहुंच गए। तो उन्होंने स्वतंत्रता की भावना को जागृत करने के लिए अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति, सबको याद है, ये तो पढ़ी होगी आपने भी, जाना होगा इसके बारे में। तो ये जो है इसकी, इस नाम से किताब लिखी उन्होंने वीर सावरकर ने, और लिखी। सावरकर पुस्तक छपाई का प्रयास करने लगे लेकिन सफल नहीं हो पाए। अब छप, क्योंकि लोगों को तो तभी पता लगा ना, किताब लिख तो दी लेकिन उससे पहले तो जरूरी है ना, लिखने के बाद उसको छाप के बहुत सारे लोगों के अंदर उसकी जो है कॉपियां बना के ऐसे बांटना, तो वो सबसे मुश्किल काम था क्योंकि कोई छापने को इस किताब को तैयार ही नहीं था। पुस्तक की प्रतियां गुप्त रूप से भारत में भेजी जाने लगी, कुछ भी जुगाड़ वुगाड़ करके छप गई वो किताबें और फाइनली चोरी छिपे से वो किताबें, वो जानकारी भारत भेजी जाने लगी। इस संबंध में सावरकर पर मुकदमा चलाया गया क्योंकि ये काम कहीं ना कहीं इलीगल था और देशद्रोह का मुकदमा शायद उस पर लगाया जाएगा, देखेंगे क्या मैटर होता है। तो उस पर मुकदमा चलाया गया और उन्हें कारावास की सजा सुनाई गई, यानी कि उसको जेल में डाल दिया। भाभी के पत्थर से सावरकर को बाबा राव के पकड़े जाने और काले पानी की सजा की जानकारी प्राप्त हुई कि हाँ भैया, ये जो बाबा राव थे ये भी उस समय देश की आज़ादी में काफ़ी जो है संघर्ष कर रहे थे और इनको पकड़ लिया गया। बाद में काले पानी की सजा हुई। ये जो है शायद अंडमान निकोबार पे कोई जेल होती थी जिसको काला पानी कहते थे, तो वहाँ पे सज़ा मिलती थी उनको, बस जेल ही होती थी वो भी एक अलग टाइप की, तो जहाँ पे थोड़ी सज़ा थोड़ी सख्त मानी जाती है तो उसको काले पानी की सज़ा कहते थे जनरली। तो वहाँ पे उनको पकड़ के वहाँ पे भेज दिया गया था, जिससे भारतीय आग बबूला हो गए। लोगों को गुस्सा आ रखा था कि ये मैटर क्या चल रहा है, ये बड़े लीडर थे उनके। तो लंदन में मद, मदन लाल ढींगरा ने इसका बदला लेने का निश्चय किया कि ये कैसे बकवास करते रहोगे। अब मदन लाल ढींगरा ने भी काफ़ी स्वैग से जाके जो है वहाँ पे एक बंदे को ठोक दिया, एक अंग्रेज अधिकारी को।
तो देखते हैं आगे पढ़ते हैं क्या हुआ है। तो मदन लाल ढींगरा ने इसका बदला लेने का निश्चय किया। हलचल पर निगाह रखने वाले अंग्रेज अधिकारी को गोली से उड़ा दिया गया, जिसके परिणाम स्वरूप मदन लाल ढींगरा को फांसी की सजा दे दी गई। ये कहानी भी शायद मैंने नैतिक शिक्षा में पढ़ाई थी, अब ये नहीं पता भाई कौन सी क्लास में पढ़ाई थी, बट पढ़ाई जरूर थी, ठीक है। तो एक्चुअली सीन ऐसा ही था, मतलब उसने जाके सीधा सीधा जो है, नाम मेरे को ध्यान नहीं किस अंग्रेज का अधिकारी था कोई, भारत में से गया था वो, और वो ऐसे पार्टी दे रहा था अपनी मस्त वाली की हाँ चलो अंग्रेजों आ जाओ पार्टी करते हैं, मैं रिटायर हो गया ये वो करके, और जाके इसने मदन लाल ढींगरा सीधा खड़ा हो गया, उसको गोली गोली से भून डाला, ठोक दी उसके अंदर जो है गोलियां भर दी गई, और फाइनली वो ऑन the spot मर गया था वहां पे। और उसके बाद आपको क्या लगेगा मदन लाल ढींगरा वहां से फरार हो गया? अरे नहीं यार, वो चुप चपाका वहीं पे खड़ा रहा और उसके बाद उसके ऊपर केस चला। केस चलने के बाद में जो उसने फाइनली ये भी बात कही थी कि मैं जितनी बार जन्म लूंगा उतनी बार मैं भारत के लिए अपने प्रेरणा अपना बलिदान देता रहूंगा। तो ऐसा ही कुछ उन्होंने बयान में दिया था अपना, और उसके बाद में उनको फांसी पर टांग दिया गया था। अब देखो सभी सभी क्रांतिकारियों का है ना उस टाइम पे सेम सा ही हाल था। अंग्रेज जो है हर किसी पे देशद्रोह का मुकदमा लगाते, मुकदमा अगर मान लो मैटर थोड़ा छोटा होता तो वो लोग पकड़ के उनको जेल में ढूस देते और उम्र कैद सुना देते, मतलब कुल मिला के जिंदगी बर्बाद कर देते उसकी। तो ऐसा सा ही मैटर चलता था। अंग्रेज सरकार ने अनेक कार्यकर्ताओं को यहाँ पे पकड़ लिया था। सरकार समझ गई कि इन सब के पीछे सावरकर का हाथ है, सावरकर ने सबको प्रेरित कर रखा है, इसीलिए अंग्रेज सरकार ने सावरकर पर मुकदमा दायर कर लिया कि सावरकर ही सारा मैटर की जड़ है, तो इसको पकड़ो पहले। भाई बाबा राव को अंडमान के कारावास में भेज दिया गया। देखो हाँ वही कह रहा था ना मैं, काला पानी अंडमान में जेल थी कोई, अंडमान निकोबार में, तो अंडमान में थी वो जेल जिसको काला पानी, ऐसे सुनने में तो आपको ऐसा लगेगा जैसे काले पानी में कुदा दिया हो, काले रंग के पानी में, ऐसा कुछ नहीं था। एक्चुअली में वो जेल होती थी जिसको काला पानी कहते थे। इस कारण जो है सावरकर की लंदन में रहने की इच्छा नहीं रही, क्योंकि अंग्रेजों के घर में, दुश्मन के घर में कौन रहेगा भाई, फिर ऐसे मामले में नहीं रहेगा ना। तो विपरीत परिस्थितियों में भी बैरिस्टर की परीक्षा में सफल रहे वे। जब वे भारत लौट रहे थे तब लंदन के विक्टोरिया स्टेशन पर उन्हें पकड़ लिया गया और अंग्रेज अधिकारी की हत्या का आरोप लगा दिया गया कि तुमने अंग्रेज अधिकारी को मारा है या मरवाया है, बात एक ही जैसी थी इनके लिए। तो मेरिया जहाज में बंदी होने पर वे समंदर में कूद पड़े। अब ये जो जहाज की हम बात कर रहे थे ना, जो शुरुआत में वो कूदा था जहाज से, तो ऐसे उनको पकड़ा गया और उसके बाद वो कूद के फरार हुए थे, ठीक है, समझ गए अब तो मैटर पूरा। तो समुंदर में कूद पड़े और तैर कर फ्रांस के भूभाग पर पहुंच गए। ये देखो भैया, जिगरा चाहिए कूद के तैर के दूसरी जगह, मतलब ये मानो तुम एक तरीके से मैं समझाऊं कि ये जमीन है, यहाँ पे जहाज खड़ा हुआ है तुम्हारा, अंग्रेजों का जहाज, तुम्हारा नहीं है भाई, अपना है, अंग्रेजों का है। तो यहाँ पे से इस जहाज में से कूद के दूसरी दूर कहीं आइलैंड पे तैर तैर के यहाँ पहुंच जाओ जहाज के बिना, तो भाई अलग ही जिगरा चाहिए इसके लिए भी। तो ऐसे वो तैरते हुए फ्रांस में जाकर पहुंचे और वहां पहरेदारों द्वारा उन्हें फिर से पकड़ लिया गया। फूटी किस्मत। भारत में सावरकर पर मुकदमा चला और उन पर आरोप लगाए गए कि ये लोगों को भड़काकर अंग्रेजों की हत्या करवाते हैं। इन आरोपों के तहत जब दो आजन्म कारावास की सजा सुनाई गई तब सावरकर ने कहा, ओ अंग्रेजों को भी हिंदुओं की पुनर्जन्म की कल्पना मान्य है। अच्छा जी, दो आजन्म कारावास की सजा सुनाना ही इसका परिणाम है, प्रमाण है। देखो एक्चुअली दो आजन्म का मतलब था अगर तुम मर गए और उसके बाद पैदा होते हो तो तुमको वापिस से कारावास की सजा, समझ रहे हो मैटर? मतलब तुम मर गए, तुमने अभी पूरी जिंदगी जेल में गुजार दी और जब तुम मर जाते हो उसके बाद तुम्हारा नया पुनर्जन्म होता है और वापिस से तुमको जेल में डाल दिया जाएगा, तो उसको कहते हैं दो आजन्म कारावास, ठीक है ना, यानी कि दो जन्मों की सजा सुनाई गई। अब एक्चुअल में तो देखो इसी बात को लेके उन्होंने व्यंग्य करा था अंग्रेजों पर कि तुम भी हिंदुओं की मान्यताओं में बिलीव करते हो अंग्रेजों। सावरकर को एक दिन कारावास में अपने बड़े भाई के दर्शन हुए, लेकिन वे आपस में बोल नहीं सकते थे। उन्होंने पहरेदार की सहायता से चिट्ठी भेजी और सावरकर के हाथों की हथकड़ियों को कटरा टकराकर एक सांकेतिक भाषा में बोलने का आभास करवाया कि जैसे संकेतों में ऐसे बताने की कोशिश होती है। यही भाषा सभी कैदियों को मुक्त कराने की माध्यम बनी और बाद में सभी कैदियों को यहाँ पे मुक्त कराया गया होगा, शायद ऐसा कुछ मैटर रहा होगा। सावरकर का सभी कैदियों के प्रति सद्व्यवहार था, यानी कि अच्छा व्यवहार था, सभी कैदियों से वो लगाव प्यार प्रेम से रहते थे। सावरकर जन्मजात कवि थे, कविताएं वगैरह लिखते होंगे। कारावास में रहते हुए भी उन्होंने काव्यों की रचना करी। काव्य रचना लोहे की कील से दीवार पर लिखकर कंठस्थ करते थे, याद करते थे उसको। उन्होंने अनेक काव्यों की रचना की, यथा कमला, महासागर, ऐसी जो कई सारी जो है काव्य रचनाएं उन्होंने करी थी। सन 1919 में सावरकर से मिलने के लिए उसके छोटे भाई और उसकी पत्नी आ गए। अब देखो बड़े भाई को जो था ये वीर सावरकर था, इसको तो पकड़ लिया, लेकिन उसके बाद में जो दूसरा भाई था ना इसका, तो वो और उसकी पत्नी जो है उनसे मिलने आए। सावरकर को मुक्त कराने के लिए चारों ओर से दबाव आने लगे और अंत में अंग्रेजी सरकार को झुकना पड़ गया कि क्योंकि गलती देखो एक्चुअली में इसने भड़काया था, मारा किसी को नहीं था, मारने वाले तो इसके जो है चेले चपटे थे भाई, तो कुछ ना कुछ मैटर रहा होगा और अंग्रेजों ने फाइनली उसको छोड़ दिया। 1921 में बाबा राव को मुक्त किया गया और सावरकर को भारत लाया गया और 1922 में इन्हें मुक्त कर दिया गया कि तुम फ्री हो अब से, लेकिन जिले से बाहर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया, यानी कि जिस जिले में वो था ना उस जिले से वो बाहर नहीं जा सकता। अब जिला तो बहुत छोटा सा होता क्योंकि एक्चुअली इनको तो लग रहा था ना कि अगर ये और लोगों को प्रेरित करेगा तो कहीं ना कहीं मैटर फिर बिगड़ेगा, तो इसीलिए पाबंदी लगाई गई उस पर। 1924 से 1938 तक ये रतनगिरी जिले में बंदी रहे और ये ये जिला ध्यान रखना जहाँ पे वो बंदी रहे थे। उनकी पत्नी यमुना बाई भी इनके साथ रही। उनके प्रभात नामक कन्या और विश्वास नाम का एक बेटा हुआ। यानी कि ये जो है ना बच्चों के नाम भी याद कर लेना तुम, एग्जाम में ऐसी चीज़ें पूछ लेते हैं वो जनरली, तो इसीलिए बता रहा हूँ, ठीक है। प्रभात नाम की जो है एक बच्ची थी, उसकी बेटी थी, और एक जो है उसका बेटा था, विश्वास नाम था उसका। तो सावरकर का विवाह 1901 में हो गया था, लेकिन 23 वर्ष तक इन्होंने अकेले जीवन व्यतीत किया था क्योंकि अंग्रेजों ने पकड़ लिया था। भाई क्या करता है ये भी बेचारा। सरकार की अनुमति से वे वापस नासिक आ गए। वहां जनता ने उन्हें 1 लाख रुपए भेंट किए और समाज सेवा में उन्होंने तन मन धन अर्पण कर दिया। समाज के लिए तो उन्होंने अपना जीवन लगा ही दिया था, ऑब्वियस सी बात है। देश को आज़ाद कराना उनका अंतिम लक्ष्य था। उन्होंने रत्नागिरी में पतिता पतित पावन मंदिर की स्थापना करी और उसका उद्घाटन शंकराचार्य द्वारा करवाया गया। सभी भेदभाव को भुलाकर लोग एक जगह बैठकर भोजन कर सके, इसके लिए सह भोज कार्यक्रम का आयोजन किया गया। क्योंकि जब तक लोग इकट्ठे नहीं होंगे तो लोगों को समझाएंगे कैसे, प्रेरित कैसे करेंगे, तो कुछ ना कुछ जुगाड़बाजी करते रहते थे लोग भी। तो साथ में जो है जातीय भेदभाव कम करना और बहुत सारे मुद्दे चलते रहते थे देश भर के अंदर उस टाइम पे। तो उस चीज़ को ले देखते हुए इन्होंने सहभोज कार्यक्रम का आयोजन किया था ताकि सभी लोग जो है जातीय भेदभाव को भुलाकर इकट्ठे बैठकर भोजन कर सके। उन्नीस सौ सैंतीस में सावरकर पर लगे प्रतिबंध हटाने पर हटने पर वे राजनीति में कूद पड़े। क्योंकि देखो जब तक सरकार अगर बाद में वापस पकड़ लेती है तो दिक्कत हो जाएगी ना मैटर में, तो जैसे ही उसके ऊपर से सारी पाबंदियां हटी वैसे ही वो राजनीति में आ गए सीधे सीधे। उन्हें हिंदू महासभा का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। सावरकर के अनुयायियों ने 1960 में मृत्युंजय दिवस मनाया और उनको जेल में जहां रखा गया था वहां स्मरण फलक लगाकर उसे राष्ट्रीय स्मारक घोषित कर दिया गया। अब देखो बीच में बाद में भी पकड़ लिया गया होगा शायद, ऐसा कुछ मैटर होगा। अब मैटर ये भी है यार कि इन्होंने बुक में पूरा नहीं बताया, पूरी कहानी नहीं है ये, शॉर्ट में समरी टाइप होते हैं ना जैसे, वो वाली चीज कर रहे हैं ये लोग जो बुक में चैप्टर है हमारा इसमें। तो 1960 में बाद में कुछ पकड़ लिया गया होगा या आजाद हुआ, जो भी मैटर था उसको लेके मृत्युंजय दिवस मनाया गया था। 1965 में सावरकर को अप्रितम स्वतंत्रता वीर के सम्मान से सम्मान से जो है नवाजा गया। और अभी बस चैप्टर हो ही गया हमारा बस। उन्होंने भारतीय इतिहास के छह स्वर्णिम पन्ने ना पृष्ठ जो है नामक बृहद ऐतिहासिक ग्रंथ लिखा। ये ग्रंथ जो है उन्होंने लिखा था, ये नाम है पूरा एग्जैक्ट उसका। तो इसके द्वारा भारतीयों में स्वाभिमान जागृत करने का प्रयास किया गया, क्योंकि हर कोई जो क्रांतिकारी था वो एक बात चाहता था, अपनी इज्जत पे आ रखी है बात, तो लड़ो अंग्रेजों को, मार डालो, कुछ भी करो, बस अंग्रेजों को देश से निकाल दो। 26 फरवरी 1966 को इनका देहांत हो गया। इन्होंने गृहस्थ जीवन की अपेक्षा स्वतंत्रता प्राप्ति को सर्वोपरि माना और अंत समय तक उसकी रक्षा के लिए प्रयासरत रहे। वैसे अंत समय तक थोड़ा मैटर गड़बड़ है भाई, उन्नीस सौ छियासठ यार उन्नीस सौ सैंतालीस में तो हम लोग आज़ाद हो गए थे, उसके बाद इन्होंने आज़ादी को देखा, मजे से जिया भी थोड़े से साल, और फाइनली जो है अब बूढ़े हो गए तो भाई उम्र तो सबकी बीतती है ना, तो फिर तो मृत्यु आ गई उनकी। लेकिन हाँ, इनका संघर्ष जो है कहीं ना कहीं परिणाम दिखा रहा था और अच्छा परिणाम रहा उसका संघर्ष का, ठीक है। तो ये थी इनकी छोटी सी कहानी। अपने लेवल पे इन्होंने जितना वो देश की आज़ादी में अपना योगदान कर सकते थे उतना इन्होंने करने की कोशिश करी थी। तो इतनी खूबसूरत सी कहानी थी वीर सावरकर के बारे में, और वीरता से वीरता का परिचय देते हुए इन्होंने जो है ऐसा कुछ किया था, शायद इसीलिए इनको वीर सावरकर कहते होंगे। चलो जो भी था मैटर, अब ये फेमस थे उस टाइम पे, ठीक है, और इनको सम्मान से नवाजा गया, बढ़िया था यार सब कुछ। तो इसी वजह से जो है इनको हमारे चैप्टर्स में भी ऐड किया गया है, थोड़ा सा सम्मान देने के लिए इनको, ठीक है। चलो वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।